हेलो स्टूडेंट्स, पिछली वीडियोस में हमने chapter four materials metals and non metals जो आपके साइंस का फोर्थ चैप्टर है इसको कंप्लीट कर लिया था और इस वीडियो में हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। ठीक है, ये आपके एक्सरसाइज में जो भी इसमें क्वेश्चन दिए हुए हैं ना, टोटल कितने हैं इसमें, टोटल आपके इलेवन क्वेश्चन हैं। ये सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन हम इस वीडियो में देखेंगे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following can be beaten into thin sheets, यानी कि इनमें से किसको हम बीट करके पतला शीट बना सकते हैं। ये प्रॉपर्टी क्या थी आपकी, मेटल्स की थी। मेटल्स आपके मेलिएबल होते हैं, उनको बीट करके हम लोग थिन शीट बना सकते हैं, बस उसी के ऊपर ही ये क्वेश्चन आया है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका, जिंक, जो कि एक मेटल है। बाकी आपके फॉस्फोरस, सल्फर और ऑक्सीजन क्या है, नॉन मेटल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका पूछा है which of the following statement is correct, यानी कि इन सब में से कौन सा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। पहला क्या लिखा है, ऑल मेटल्स are ductile. क्या ऐसा है, मेटल्स डक्टाइल होती हैं लेकिन सारे नहीं होते ना, कुछ कुछ एक्सेप्शंस थे। तो ऑल मेटल्स लिखा है तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। उसके बाद all non metals are ductile, बिल्कुल नहीं, नॉन मेटल्स थोड़ी डक्टाइल होते हैं। Some non metals are ductile, तो भी नहीं, नॉन मेटल्स में डक्टिलिटी है ही नहीं। और यहाँ पे लिखा है जनरली मेटल्स are ductile, तो हाँ मेटल्स डक्टाइल होते हैं लेकिन सारे नहीं होते हैं, इसलिए हम लोग फर्स्ट वाले को करेक्ट नहीं किए। लेकिन आम तौर पर, जनरली मतलब आम तौर पर मेटल्स आपके डक्टाइल होते हैं। तो इसका इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट आपका थर्ड है फिल इन the blanks, जिसमें आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, फिल इन the blanks. ये जो यहाँ पे अंडरलाइन किया हुआ है ना, ये सारे आपके आंसर्स है। ठीक है, मैंने फिल कर दिया है, ऐसे ही आप भी फिल कर लेंगे। पहला क्या है, phosphorus is very reactive non metal. Second, metals are good conductors of heat and electricity. Iron is more reactive than copper. Metal react with acid to produce hydrogen gas. ठीक है, अब देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ में आपका पूछा है ट्रू और फॉल्स। आपको स्टेटमेंट को बताना है कि वो स्टेटमेंट आपका ट्रू है या फॉल्स है। पहला स्टेटमेंट क्या है, generally non metals react with acid. Non metals react के साथ आमतौर पर रिएक्ट करते हैं? नहीं, बहुत ही कम है जो रिएक्ट करेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है जनरली मतलब आमतौर पर, तो बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है, इसलिए क्या लिखेंगे आप, फॉल्स। दूसरा, sodium is very reactive metal. तो हाँ, हमने पढ़ा था ना कि सोडियम वाटर के साथ कितना तेज़ रिएक्ट करता है, आग लग जाता है जब उसको पानी में अगर डाल देते हैं तो। तो इसका आंसर क्या आएगा, ट्रू। ये हमने एक एक्सपेरिमेंट में देखा था। और उसके बाद आपका सी क्या है question, copper displaces zinc from zinc sulphate solution. यानी कि आपका क्या बोल रहा है कि जब Z N S O four का सॉल्यूशन हम लोग कॉपर के साथ में रिएक्ट करा रहे हैं तो आपका जो है कॉपर जो है वो जिंक के जगह पे आ कर के C U S O four बना रहा है। तो इसका आंसर आपका फॉल्स आएगा। क्यों, हमने पढ़ा था कि कॉपर क्या है, जिंक से लेस रिएक्टिव है, और जो लेस रिएक्टिव मेटल्स होते हैं वो अपने से ज़्यादा रिएक्टिव मेटल्स का पोजीशन नहीं ले सकते हैं, है ना।
और आपका फोर्थ क्वेश्चन है coal can be drawn into wires, क्या कोयले से हम वायर बना सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं, वो तो टूट जाएगा ना। तो ये स्टेटमेंट भी आपका क्या है? फॉल्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये फिफ्थ क्वेश्चन आपका है कि ये जो है कुछ प्रॉपर्टीज़ दी हुई हैं आपके लिस्ट में, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है ना प्रॉपर्टीज़, और हम लोग को इस प्रॉपर्टी के हिसाब से मेटल और नॉन मेटल के बीच का डिफरेंस बताना है, ठीक है। यानी कि ये वाला टेबल जो है फिफ्थ वाला, ये हमको फिल करना है। देखते हैं कैसे फिल होगा। ये आंसर है इसका, ठीक। पहली प्रॉपर्टी क्या दी हुई है हमारी? अपीयरेंस, मतलब दिखता कैसा है। तो मेटल आपका लस्चरस होता है, मतलब शाइनी भी लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। मेटल आपका शाइनी होता है और नॉन मेटल कैसा होता है? डल। उसके बाद दिया है हार्डनेस, मेटल कहते होते कैसे होते हैं? हार्ड, और नॉन मेटल्स सॉफ्ट। उसके बाद दिया है मेलिएबिलिटी, मेटल्स आपके मेलिएबल और नॉन मेटल्स नॉन मेलिएबल। उसके बाद डक्टिलिटी, तो मेटल्स आपके डक्टाइल और non metals non ductile. Conduction of heat, metals आपके गुड कंडक्टर्स होते हैं और नॉन मेटल्स आपके बैड कंडक्टर्स होते हैं हीट के। वैसे ही कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जब हम देखते हैं तो मेटल्स गुड कंडक्टर्स होते हैं and non metals bad conductors होते हैं, या फिर इन्हें इंसुलेटर भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number six, give reason for the following, यानी कि ये जो स्टेटमेंट है इसके पीछे हम लोग को अब रीज़न बताना है कि ऐसा क्यों है। Aluminium foils are use to wrap food items, मतलब क्या हुआ आपका कि जब भी हम लोग को फूड आइटम्स को रैप करना होता है तो हम लोग एल्यूमिनियम फॉइल का यूज़ करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं हम लोग? एल्यूमिनियम का ही फॉइल क्यों यूज़ हो रहा है? इसका क्या है ना कि आपका जो एल्यूमिनियम है वो एक मेटल है, और मेटल्स कैसे होते हैं? मेलिएबल होते हैं, उनसे शीट बना सकते हैं। तो एल्यूमिनियम एक ऐसा मेटल है जो हाईली मेलिएबल है, उसका आसानी से हम लोग बहुत ही पतला सा रैप बना सकते हैं, मतलब पतली शीट एकदम बना सकते हैं, और साथ ही साथ वो बहुत सॉफ्ट होता है, तो वो जो है आपके फूड आइटम्स के साथ में रिएक्ट भी नहीं करता है। और ये कैसा है, इसीलिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि एल्यूमिनियम को बहुत आसानी से हम लोग फूड रैप करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो आप आंसर कैसे फ्रेम करेंगे? स्टेटमेंट क्या लिखेंगे? Aluminium is highly malleable and it can be easily beaten into sheets to make its foil for wrapping purposes. It is soft and does not react with food items. That is why aluminium foil are used to wrap food items. ठीक है, नेक्स्ट स्टेटमेंट आपका पूछा है, immersion rods for heating liquids are made up of metallic substances, यानी कि लिक्विड्स को हीट करने के लिए जो रॉड यूज़ होता है वो मेटालिक सब्सटेंस का बना होता है। ऐसा क्यों?
तो हमें पता है कि मेटल्स आपके कैसे होते हैं, good conductors of heat and electricity. तो वो लोग में से इलेक्ट्रिक करंट बहुत ही तेज़ी से फ्लो होगा, है ना, इसलिए हम लोग इमर्जन रॉड्स क्या करते हैं, इसके बनाते हैं मेटालिक सब्सटेंसेस के। तो इसका आप आंसर क्या लिखेंगे, immersion rods made up of metallic substances because metals are good conductors of heat and electricity. They get very hot quickly on the passage of electric current and warm water. ठीक है, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सी। इसमें आपका बोला है copper can not displace zinc from its salt solution. ये भी हम ट्रू फॉल्स में भी देखे शायद, है ना, ट्रू फॉल्स ही था ना वो क्वेश्चन आपका, ये वाला copper displaces zinc from zinc sulphate solution, false लिखे थे हम लोग, क्यों? क्योंकि कॉपर जो है वो आपकी जिंक से लेस रिएक्टिव है, तो सेम वही हम यहाँ पे लिख देंगे, copper is less reactive than zinc so it can not displace zinc from its solution. ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका लास्ट है गिव रीज़न का, sodium and potassium are stored in kerosene. Sodium और पोटेशियम को हम केरोसिन में स्टोर करके रखते हैं, क्यों? क्योंकि ये दोनों कैसे हैं आपके, हाईली रिएक्टिव हैं, इसलिए यहाँ पे स्टेटमेंट क्या लिखेंगे, sodium and potassium are highly reactive so they are stored in kerosene. यहाँ तक समझ आया? सेवन्थ क्वेश्चन देखें क्या पूछा है यहाँ पे, can you store lemon pickles in aluminium utensils, यानी कि एक्सप्लेन करना है इसको, ठीक है। क्या आप लेमन पिकल्स यानी कि नींबू के अचार को एल्यूमिनियम के बर्तन में स्टोर करके रख सकते हैं, ऐसा पूछ रहा है, ठीक। तो हम लोगों को क्या पता है कि जो एल्यूमिनियम है वो क्या है, एक मेटल है, और लेमन पिकल, लेमन कैसा है आपका, एसिड है। तो मेटल्स जो हैं वो एसिड के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। हुँ? तो जब आपका लेमन जो है वो उस मेटल यानी कि एल्यूमिनियम के कांटेक्ट में आएगा जो कि एसिडिक है, तो ऑब्वियसली उसके साथ में रिएक्ट करके हाइड्रोजन बनाएगा। हाइड्रोजन गैस बनने से आपका अचार जो है वो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए क्या होता है कि हम लोग लेमन पिकल को इसमें स्टोर नहीं कर सकते हैं एल्यूमिनियम के यूटेंसिल्स में। तो अब आप ये आंसर कैसे फ्रेम करेंगे, no we can not store lemon pickles in aluminium utensils because aluminium is a metal. Metals readily react with acid to produce hydrogen. When aluminium comes in contact with lemon, which is acidic, it would react to give hydrogen and the pickles will be spoiled. Okay, चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन में करना है आपको क्या, match the substances given in column A with their uses given in column B, यानी कि दो कॉलम अभी आपको देखने के लिए मिलेगा। ए में क्या दिया हुआ है आपका, सब्सटेंस का नाम दिया हुआ है, ठीक है। ये फर्स्ट वाला कॉलम है, सॉरी मैं ए और बी लिखना भूल गई।
ये ए है, ये आपका बी है, ठीक है। तो इसमें क्या बोल रहा है आपका कि ये जो आपका कॉलम ए है उसमें सब्सटेंस का नाम दिया हुआ है और बी में उसके यूजेस दिए हुए हैं। तो कॉलम ए में आपका जो सब्सटेंस है पहला वाला क्या है, गोल्ड। गोल्ड कहाँ पे काम आता है? ऑब्वियसली ज्वेलरी बनाने में, तो हम लोग ज्वेलरी के साथ मैच कर देंगे। आयरन, आयरन कहाँ पे काम आता है? मशीन्स बनाने में, तो मशीनरी से मैच कर देंगे। एल्यूमिनियम, रैपिंग फूड पढ़े हैं अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन में। कार्बन कहाँ पे यूज़ होता है आपका? कार्बन फ्यूल्स में यूज़ होता है, जो आपके पेट्रोल, डीजल, कोयला, ये जो भी कुछ है ना, इन ये सब में कार्बन होता है, ठीक है। तो कार्बन हम लोग किससे मैच करेंगे? फ्यूल से। कॉपर, कॉपर कहाँ पे यूज़ होता है? इलेक्ट्रिक वायर्स में आपने कॉपर के वायर्स देखे होंगे, है ना। और उसके बाद बच गया आपका मर्क्यूरी, तो मर्क्यूरी आपका थर्मोमीटर में यूज़ होता है, ठीक है। इजी है ना सॉल्यूशन इसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Iron nails are placed in a copper sulphate solution, write word equation of the reactions involved. यानी कि आयरन नेल जो है आपका कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में हम लोग डाले हैं, तो जो बनेगा उसका हम लोग को फॉर्मूला लिखना है, ठीक है। वर्ड इक्वेशन लिखना है हमको। तो मतलब जैसे हमने कैसे पढ़ा था, एफ ई आयरन के लिए लिखते थे, कॉपर सल्फेट के लिए C U S O four, तो ऐसे नहीं लिखना है, इनको वर्ड्स में लिखना है हम लोग को, ठीक है। आपके लिए भी ईजी होगा क्योंकि फार्मूला याद करना थोड़ा मुश्किल होता होगा, ठीक है। चलिए देखिए, आयरन क्या है, कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, तो वो क्या करेगा, कॉपर को रिप्लेस कर देगा ना सॉल्यूशन में। तो बस इसी का हम लोग को करना है, ठीक है। Iron being more reactive than copper will replace copper from its solution and brown coating of copper is deposited on iron nail, also blue colour turns green. ये स्टेटमेंट हमको लिखना है, ठीक है। आयरन का रिएक्शन वर्ड इक्वेशन मांगा है ना, iron plus copper sulphate solution, तो क्या बनेगा, आयरन सल्फेट बनेगा, या आयरन कॉपर को रिप्लेस कर देगा, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा ये आयरन, यहाँ पे आ जाएगा, तो आयरन सल्फेट बनेगा, यहाँ बना है और कॉपर बाहर हो जाएगा, वो हम यहाँ लिख दिए, ठीक। इजी है ना। अब नेक्स्ट देखते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन आपका। Saloni took a piece of burning charcoal and collected the gas evolved in a test tube. Saloni क्या की, एक जलता हुआ चारकोल का टुकड़ा ली और उसमें से जो गैस निकल रहा है ना उसको एक टेस्ट ट्यूब में कलेक्ट की, ठीक है। अब देखो, how will she find the nature of the gas, यानी कि उस गैस का नेचर वो कैसे पता करेगी। उसके पास क्या है, टेस्ट ट्यूब में गैस है, अब उसको गैस का नेचर जानना है, तो क्या करेगी उसके लिए वो एक गीला लिटमस पेपर ले करके और टेस्ट ट्यूब के पास में लाएगी। जैसे ही टेस्ट ट्यूब के कांटेक्ट में आएगा ना वो, तो टेस्ट ट्यूब में जो गैस है वो उस पेपर के पास आएगा, और आपका जो पेपर है वो ब्लू कलर का हो जाएगा, सॉरी आपके ब्लू कलर का पेपर है जो कि रेड कलर में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, जो ब्लू को रेड किया, क्या किया है, ब्लू को रेड किया, इसको क्या बोलते हैं, एसिड बोलते हैं। पढ़े थे ना हम लोग बार, याद है फर्स्ट या सेकंड वाले वीडियो में हम पढ़े थे, ये वर्ड याद करना था। तो जो ब्लू को रेड कर दिया वो आपका एसिड है, और वैसे ही जो रेड को ब्लू कर देता है वो आपका बेस हो जाता है। तो कैसे पता चलेगा कि वो पेपर आपका जो गैस कलेक्ट हुआ है वो क्या है, एसिडिक या बेसिक? जो कलर ट्रांसफॉर्म हुआ उसके हिसाब से पता चलेगा। तो आप आंसर कैसे फ्रेम करेंगे यहाँ पे, she can find the nature of the gas by using a wet litmus paper. ठीक है, कैसे पता कर सकती है, वेट लिटमस पेपर यूज़ करके। After bringing the litmus paper in contact with gas, if it turns blue litmus paper into red, it is acidic. Similarly if it turns red litmus paper into base, it is basic. ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Write down the word equations of all the reactions taking place in this process, यानी कि इस प्रोसेस में जो भी आपका रिएक्शन हो रहा है उस सब के लिए एक वर्ड इक्वेशन लिखना है। ठीक है, पहला क्या हुआ आपका, कार्बन, कार्बन किसके साथ रिएक्ट किया है यहाँ पे, carbon plus oxygen, carbon dioxide, फिर carbon dioxide plus lime water, lime water कैसा हो गया आपका, मिल्की। ये दोनों इक्वेशंस आपको बस लिखने हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपका लास्ट क्वेश्चन है ये। One day Rita went to a jeweller shop with her mother. Rita अपने एक ज्वेलर शॉप गई अपनी मदर के साथ। Her mother gave old gold plated jewellery, old gold jewellery to a goldsmith to polish. और क्या हुआ कि रीटा की मदर जो थी वो एक गोल्ड स्मिथ को, मतलब सोनार को, अपना पुराना गोल्ड का ज्वेलरी दी और बोली क्या, next day when they brought the jewellery, यानी कि नेक्स्ट दिन जब वो लोग अपना ज्वेलरी लेके वापस आ रहे हैं तो यहाँ पे क्या हुआ है, they found that there was a slight loss in its weight, उसके वज़न में थोड़ी सी कमी आ गई थी। ठीक है, अब क्या आप इसके पीछे रीज़न बता सकते हैं कि वज़न कम क्यों हुआ है? तो ऑब्वियसली उसकी मम्मा अगर पुराना एक गोल्ड का ज्वेलरी गोल्ड के ज्वेलर के पास में दे कर के आई है, that means वो उसको पॉलिश करने दी होगी ताकि वो नया हो जाए। जब हम लोग पॉलिश करते हैं ना गोल्ड को, तो एक्चुअल में पॉलिश नहीं किया जाता है, उसको एक एसिड का सोल्यूशन होता है जिसको हम लोग एक्वा रीजिया बोलते हैं, उसमें डिप कर देते हैं। और डिप करने से क्या होता है कि गोल्ड का जो ज्वेलरी है, गोल्ड क्या आपका मेटल है, और एक्वा रीजिया जो है ना वो आपका एसिड होता है। ठीक है, एक्वा रीजिया में आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड मिला हुआ होता है। जब गोल्ड को उसमें डिप करते हैं तो गोल्ड का जो सबसे बाहर वाला लेयर है ना, जो शाइन कर रहा होता है, वो लेयर आपका कहीं ना कहीं छिप गया है। तो क्या होता है उसमें जा, जाते ही वो लेयर जो है वो डिज़ोल्व हो जाएगा, ऊपर जो आपका डल हो गया है ना वो डिज़ोल्व हो जाएगा, और क्या होगा कि अंदर का जो शाइनी लेयर है वो बाहर आ जाएगा, और इस वजह से क्या होता है कि उसके वज़न में थोड़ी सी कमी आ जाती है। तो अब इस आंसर को आप कैसे फ्रेम करेंगे?
The gold jewellery is dipped into an acidic solution called aqua regia. Bracket में आप लिखेंगे एक्वा रीजिया क्या है, a mixture of hydrochloric acid and nitric acid for polishing. On dipping the gold jewellery in acid solution, outer layer of gold dissolves and the inner shiny layer appears. This cause a slight loss in its weight. ठीक है, चलिए यहाँ पे आपका ये चैप्टर का सारा क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया है आज। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope ये चैप्टर भी आपको पूरा समझ में आ गया होगा और साथ ही साथ में इसके सारे क्वेश्चन आंसर्स भी। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप लोग कमेंट में बोल दीजिएगा, तो सर आपको ये पीडीएफ अपने हिसाब से देखेंगे कैसे प्रोवाइड कराना है। ठीक है, thanks for watching.